देखिए, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की अगली तेरहवीं किस्त की घोषणा हो चुकी है। सत्ताईस फरवरी को माननीय प्रधानमंत्री जी कर्नाटक से एक किस्त है वो दो हज़ार रुपये की जारी करने वाले हैं। हालांकि ये दो हज़ार रुपये की किस्त है वो बहुत से किसानों को चार हज़ार रुपये मिलेंगे। जी हाँ, दो हज़ार के बदले चार हज़ार रुपये मिलेंगे। किस तरह से मिलेंगे, चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कौन से किसानों को मिलेंगे, आप खुद चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको pm kisan के पोर्टल पर आना है, P M Kisan G O V dot in ये आधिकारिक वेबसाइट है। आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में ओपन करोगे, उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेटस चेक करना आपका। यहाँ पर आपको एक बेनिफिशियरी स्टेटस का ऑप्शन मिलेगा फॉर्मर कॉर्नर के अंदर, तो यहाँ पर आपको ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको जो मोबाइल नंबर आपके पास उपलब्ध है, जैसे pm kisan वाला और या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर, दोनों में से कोई एक यहाँ पर डाल दीजिए। कैप्चा कोड डालकर गेट डाटा पर क्लिक कीजिए। उसके बाद स्टेटस आपका कुछ इस तरह से ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले demo authentication, e K Y C eligibility, ये सभी यस होना चाहिए। पेमेंट मोड आपका आधार होना चाहिए, बैंक स्टेटस एक्सेप्ट होना चाहिए, लैंड सीडिंग यस होना चाहिए। ये सभी चीज़ें अगर सही है तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा। अब यहाँ पर आप देख लीजिए, इस किसान को है पेमेंट प्रोसेस दिखा रहा है एक किस्त में, बाकी दो में R F T sign by state, R F T sign by state दिखा रहा है। अब आपको भी अपना स्टेटस चेक करना है और आपको जितनी किस्त पहले मिल चुकी है उनसे अगली किस्त को देखना है कि कितनी किस्त में आर एफ टी दिखा रहा है, कितनी किस्त में पेमेंट प्रोसेस दिखा रहा है। जो किस्त pm kisan योजना की तेरहवीं किस्त के तौर पर माननीय प्रधानमंत्री जी सत्ताईस फरवरी को जारी करेंगे, उसमें बहुत सारे किसानों का खाली या फिर आर एफ टी या फिर पेमेंट प्रोसेस है। जैसा कि आप इस किसान का देख सकते हैं, पेमेंट प्रोसेस दिखा रहा है, हालांकि इसको ये किस्त मिल चुकी है। अब ये दो इंस्टॉलमेंट है जिनमें R F T sign by state आ रहा है। अब दो किस्त में यहाँ पर आर एफ टी आ रहा है, इसका मतलब है कि इस किसान को दोनों का प्रोसेस एक साथ शुरू हुआ था, तो इस किसान को दोनों किस्तें एक साथ ही मिलेगी। ये आर एफ टी वाली किस्त एक साथ मिलेगी, ये भी एक साथ मिलेगी, यानी इसके दो हज़ार रुपये और इसके दो हज़ार रुपये, दो समान किस्तों के मिलाकर चार हज़ार रुपये मिलने वाले हैं। और ये पिछली बार भी बहुत सारे किसानों को हुआ था। अगर आपका pm kisan का पैसा पहले या तो रुका हुआ था, या फिर आपने कोई नया आवेदन किया था, या फिर आपका पहले बैंक के संबंधित कोई प्रॉब्लम थी, अब pm Kisan योजना का पेमेंट मोड आधार हो चुका है, तो जो भी आपका पहले प्रॉब्लम था वो ऑटोमेटिक सुधार भी हो चुका है। तो बहुत सारे ऐसे लाखों किसान हैं जिनको चार चार हज़ार रुपये मिलने वाले हैं। पिछली बार भी ऐसा हुआ था, बहुत सारे किसानों को अगर समय पर पैसा मिल रहा था उनको सिर्फ दो हज़ार ही मिले थे, लेकिन जिनमें कोई फॉर्म में प्रॉब्लम थी या फिर पहले पैसा किसी कारणवश से एक किस्त का रुक गया था, तो उन किसानों को चार हज़ार रुपये मिलेंगे, दो किस्त का एक साथ मिलेगा। कुछ किसान ऐसे भी हो जाता है कि एक किस्त एक दिन पहले आ जाती है, दूसरी किस्त दो दिन बाद आती है, यानी थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है। लेकिन ये जो किस्त जारी होगी, जैसा कि इस किसान का दो किस्तें एक साथ प्रोसेस शुरू हुआ था, तो इनको दो किस्तों का पैसा एक साथ मिलेगा। हो सकता है कि चार हज़ार रुपये एक बार में भी आ जाए या फिर आपको एक या दो दिन के अंतर के बाद भी आ सकता है।
और यहाँ पर आप एक स्टेटस देख सकते हैं, इस किसान का पहले बैंक की समस्या की वजह से पैसा एक भी किस्त का नहीं मिला था। अब सत्रह एक दो हज़ार तेईस को इसको बैंक की प्रॉब्लम हो सोल्व हो चुकी है, यानी इसका ये पीछे कुछ ही दिनों पहले इनका बैंक का प्रॉब्लम सोल्व हुआ है। तो अब इनका लगातार तीन किस्तों में प्रोसेस शुरू हो चुका है, यानी बैंक की प्रॉब्लम जैसे सही हुई तो तीन किस्तें एक साथ यहाँ पर R F T sign by state दिखा रहा है, पहली, दूसरी और तीसरी। तो अब किसान सोच रहा है कि मुझे पैसा किस तरह से मिलेगा, क्या जो सत्ताईस फरवरी को किस्त जारी होगी इसमें एक किस्त मिलेगी, दो मिलेगी या फिर तीनों के छः हज़ार एक साथ मिलेंगे। तो मैं आपको बता दूं छः हज़ार रुपये एक साथ नहीं मिल सकते, बहुत कम चांस होता है। वैसे बहुत किसानों को मिलता भी है लेकिन बहुत कम लोगों को मिलता है। चार हज़ार रुपये मिल सकते हैं आपको, दो किस्तों के पैसे एक साथ मिल सकते हैं और जो आपकी तीसरी किस्त है उसमें कुछ समय लग सकता है, हो सकता है आपको पाँच से सात दिनों का वेट करना पड़े या फिर दस दिनों का वेट करना पड़ सकता है, लेकिन लगभग ये एक महीने के अंदर ही तीनों किस्तें आ जाएगी क्योंकि इनका प्रोसेस है वो पहले भी शुरू हो चुका था। R F T sign by state दिखा रहा है और ये किस्त आने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। आर एफ टी का मतलब होता है रिक्वेस्ट फंड ट्रांसफ़र, यानी अब रिक्वेस्ट की जा रही है राज्य सरकार से कि इस किसान का फॉर्म सही हो चुका है। पहले इनका प्रॉब्लम था पीएफएमएस बैंक का, अब ये सत्रह एक दो हज़ार तेईस को सॉल्व हो गया, तो अब इनका पैसा है वो छः हज़ार रुपये आने के लिए तैयार है। इसी तरह से आप भी चेक कर सकते हैं कि आपके फॉर्म में कितने रुपए आने वाले हैं, आपको पता चल जाएगा दो हज़ार आएंगे, चार हज़ार आएंगे या फिर छः हज़ार आएंगे, क्योंकि लगभग किसानों के दो हज़ार ही आने वाले हैं जिनको समय पर पैसा मिल रहा है, या फिर जिनको कोई थोड़ी बहुत समस्या थी, जिनका पैसा पीछे किस्तों में लेट हो चुका था, तो उन किसानों को चार हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर आपको मेरी जानकारी समझ में आ गई है तो वीडियो को लाइक कर देना और कोई भी सवाल होता है तो आप हमें टेलीग्राम पर भेज सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। धन्यवाद किसान मित्रों।